Hello friends, welcome to CraftLas. आज मैं आपको बहुत ही सुंदर एक येलो कलर की पोशाक बनाना सिखा रही हूँ, जिसका डायमीटर सिक्स इंच का है। यहाँ पर मैंने नीचे बुकरम पेस्ट की है और ये हमारे दो नंबर के कान्हा जी के लिए है। आप इन्हें इसका डायमीटर बढ़ा के आप बड़े कान्हा जी के लिए भी बना सकते हैं। तो इसको इस तरह से फोल्ड करना है और बीच में हम इसके कट लगाएंगे। ये हमारा घेरा बन रहा है कान्हा जी की पोशाक का। सेंटर से एक लंबा कट लगाएंगे जिससे कि हमारा पूरा जो घेरा है वो रेडी हो जाएगा बेस उसका। तो ये हम स्पेशली janamashtmi के लिए बना रहे हैं और ये बहुत Heavy पोशाक बनेगी। यहाँ पर मैंने थोड़ा सा नेट का पीस लिया है जो कि येलो कलर में ही है और इसकी हम फ्रिल्स बनाते हुए इस ड्रेस पे लगाएंगे। पूरी फ्रिल्स को हम स्टिच करेंगे और पूरा सुंदर सा इसका घेरा बनाएंगे। तो ये ड्रेस जो है आप घर पे बहुत आसानी से बना सकते हैं। janamashtmi के लिए ये बहुत Heavy पोशाक बनेगी। ये दो नंबर के कान्हा जी की पोशाक है, इसलिए छः इंच का डायमीटर मैंने रखा है। आप एक एक डेढ़ डेढ़ इंच बढ़ाते रहें तो आपके कान्हा जी जिस हिसाब से इसमें एक इंच और बढ़ाएंगे तो वो तीन नंबर के कान्हा जी के लिए हो जाएगी। इस तरह से आप बढ़ाते रहें। तो ये हमने फ्रिल लगा ली है पूरे पे। अब हम इसमें डेकोरेशन शुरू करेंगे। उसके लिए मैंने यहाँ पर एक बुकरम पे रेड कलर का कपड़ा लगाया है वेलवेट का, और उस पर आप इस तरह का डिज़ाइन बना सकते हैं। डिज़ाइन आप किसी भी तरह का बना सकते हैं। मैं यहाँ पर चांद की शेप का डिज़ाइन बना रही हूँ और चलिए इसे कट कर लेते हैं। देखिए ये मैंने दो डिज़ाइन बनाए यहाँ पर और अब इन पे मैं ये डायमंड चेन लगाने वाली हूँ ताकि ये जो ड्रेस है हमारी बहुत Heavy बने और janamashtmi के पर्पज़ से बना रहे हैं, इसीलिए मैं इसे Heavy कर रही हूँ इतना। देखिए ये अगर आपके पास चेन नहीं है तो आप छोटे मोतियों का यूज़ कर सकते हैं, बॉल चेन लगा सकते हैं, या आप इसको इस सिंपल भी इस तरह से लगाएंगे तब भी ये बहुत प्यारी लगेगी। वेलवेट का क्लॉथ था ये हमारा और मैंने इसके नीचे बुकरम को पेस्ट किया है। देखिए ये है और ये बहुत प्यारा डिज़ाइन बनेगा रेड और येलो कॉम्बिनेशन में। आप चेंज कर सकते हैं इनका कलर कॉम्बिनेशन, बट janamashtmi आ रही है तो हम पीताम्बर पोशाक को ज़्यादा प्रेफरेंस देते हैं कि हम अपने लड्डू गोपाल जी को पहनाएं। तो इसी तरह से मैं सारे पीसेस को रेडी कर लूँगी और जब ये सूख जाएं तभी आप इन्हें यूज़ करें। उससे पहले मेरे पास ये बहुत ही प्यारा रेड कलर का एक गोटा है और ये गोटा बहुत इजीली आपको किसी भी गोटे वाली शॉप से मिल जाएगा और ये टेन रुपीज़ पर मीटर आपको मिल जाता है। इससे पहले मैं आपको बता दूं कि जो ग्राफिक के बारे में मैंने, मैंने आपको बताया था जिसमें मैं पेपर आर्ट सिखाऊंगी, उसका लिंक मैंने ऊपर दिया है। आप उस पर क्लिक करके मेरी ग्राफिक को देख सकते हैं और सीख सकते हैं बहुत सुंदर सुंदर पेपर क्राफ्ट बनाना। चलिए ये जो हमने कटिंग्स की थी पैच वर्क की, वो हमने लगा दिया है। इसको हम पूरी ड्रेस पे लगाएंगे।
देखिए, जो ग्राफी के बारे में मैं आपको बता रही हूँ उसमें आपको इस ग्राफी ऐप को प्ले स्टोर से डाउनलोड करना है और आप इस पे जाकर आरती गुप्ता देखेंगे और गेट क्राफ्टी नाम से टाइप करेंगे तो आपको मेरी ग्राफी मिलेगी, जिसमें मैंने बहुत सुंदर सुंदर कार्ड्स बनाने सिखाए हैं, स्क्रैप बुकिंग सिखाई है, पेपर क्विलिंग के आर्ट सिखाए हैं और पेपर क्राफ्ट से रिलेटेड जितनी चीज़ें हो सकती हैं वो मैंने उसमें कवर की हैं। अगर आप सीखना चाहते हैं तो आप ग्राफी ऐप को डाउनलोड करके जो लिंक मैंने आपको पीछे दिया था उस पर जाकर आप इसे सीख सकते हैं। तो देखिए, साइड बाय साइड हमारे ये सारे पैचेस भी लगने वाले हैं। देखिए, ये धीरे धीरे हमने पूरा अपना घेरा कवर कर लिया। आपने देखा बहुत इजी था और ये अब ड्राई हो चुका है। और अब मैं इस पर थोड़े से मिरर वाले पैचेस लगाऊंगी जो मैंने इस लेस से कट किए हैं। ये लेस को बनाने में हमें ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, पैचेस को बनाने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, बट फिर भी आपको लगेगा कि जो आपने हार्ड वर्क किया है वो बहुत सुंदर निकल के आया है। इन सब चीज़ों की पेस्टिंग के लिए मैं फेवी बॉन्ड का यूज़ कर रही हूँ। जो मेरे पास कमेंट्स आते हैं कि हमारे पास ग्लू गन नहीं है, उनके लिए बहुत अच्छा ऑल्टरनेटिव है, क्योंकि ये हर लोकल शॉप्स पे मिल जाता है फेवी बॉन्ड। जो भी आपके पास हार्डवेयर की शॉप होगी, पेंट की शॉप होगी, उन सब के पास फेवी बॉन्ड मिल जाता है। तो जो मिरर्स मैंने यहाँ पर लिए हैं वो भी मैं रेड और येलो वाले ले रही हूँ। जो ब्लू और ग्रीन है उन्हें मैं यहाँ पर पेस्ट नहीं करूँगी। आप चाहें तो सिंपल मिरर्स का यूज़ कर सकते हैं। देखिए इस तरह से ये बहुत इजीली लग जाते हैं, वॉशेबल भी होते हैं। पर यहाँ पर मैंने डायमंड चेन लगाई है तो ये काफ़ी Heavy पोशाक है, तो ज़्यादा आप इसको वॉश नहीं कर पाएंगे। बट ये पहनी हुई कान्हा जी को बहुत प्यारी लगेगी। दो नंबर के कान्हा जी की है, अपने हिसाब से आप इसका साइज़ बढ़ा और घटा सकते हैं, कलर को कस्टमाइज़ कर सकते हैं। लॉकडाउन है तो घर में ही ड्रेस बनाना प्रेफर कीजिए कि आप लड्डू गोपाल जी के लिए घर पे ही कुछ सजाने का सामान बना सकें। देखिए ये मेरे मिरर्स लग चुके हैं। आप चाहें तो इससे ज़्यादा मिरर्स का यूज़ कर सकते हैं। जैसे मैं थोड़े से लगा के देख रही हूँ, अगर मुझे अच्छे लगे तो मैं आगे इसको कंटिन्यू करूँगी। देखिए यहाँ पर जैसे मैंने ग्रीन लगाए हैं। मुझे कमेंट्स में भी बताइएगा कि आपको कम मिरर्स के साथ ये पोशाक अच्छी लग रही है या ज़्यादा मिरर्स के साथ अच्छी लग रही है। देखिए यहाँ पर आप सारे में भी मिरर्स लगा सकते हैं, पूरा घेरा कवर कर सकते हैं और इसको हाफ भी छोड़ सकते हैं। तो डिज़ाइनिंग सब आपके ऊपर है, आप किस तरह से इसे डिज़ाइन करना चाहते हैं। मुझे ये इस तरह से अच्छी लग रही थी तो मैंने यहाँ पर छोड़ा इसको। अब मैं स्लीव्स बनाने वाली हूँ। स्लीव्स के लिए मैंने इस तरह एक लंबी पट्टी ली है और उसके साइड पे मैंने इस लेस को अटैच कर दिया है, जो लेस मैंने पोशाक पे लगाई थी, घेरे पे लगाई थी। और अब मैं सेम लेस लगाऊंगी।
जो मैंने मिरर वाली लेस यूज़ की थी वो मैं स्लीव्स पे लगाऊंगी। मैं इसे सिलाई से इसीलिए नहीं लगा रही हूँ लेस को क्योंकि मिरर वाली लेस है तो सिलाई से नहीं लगेगी, और आप Heavy बॉन्ड का यूज़ कर सकते हैं इसमें। देखिए ये हमने लेस लगा दी। इसी तरह से मैं दूसरी वाली स्लीव्स पे भी इस यही वाली लेस लगाऊंगी और इसी तरीके से लगाऊंगी। I hope आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती होंगी। जब भी आप कमेंट करते हैं तो मुझे बहुत अच्छा लगता है और मैं ट्राई करती हूँ कि आपकी कमेंट्स का आंसर दूँ, और अगर आंसर नहीं भी दे पाती हूँ तो एटलीस्ट मैं हार्ट तो दे ही देती हूँ उसको, और मैं पढ़ती ज़रूर हूँ सारे कमेंट्स को और रिकमेंड करती हूँ कि जो आपने सजेशंस मुझे दी हैं उनको मैं फ़ॉलो करूँ। मेरे पास बहुत सारी कमेंट्स आती हैं कि एक नंबर के लिए, दो नंबर के लिए, चार नंबर के कान्हा जी के लिए, और आज मुझे कमेंट आया कि मैं बारह नंबर के कान्हा जी के लिए पोशाक बनानी सिखाऊं। तो मैं ट्राई करूँगी अगर मैं ये सब आपकी सजेशंस को, आपकी डिमांड्स को पूरा कर सकूँ। तो देखिए ये हमारी दूसरी स्लीव्स पे भी लग गया है और ये देखा आपने, बहुत इजी है। अब हमें इन दोनों स्लीव्स को आपस में अटैच करना है। अटैच करने के लिए आप इस तरह से दोनों स्लीव्स को रखेंगे और यहाँ से सिलाई लगाएंगे। ये सिलाई मेरी लग गई है और अब हमें इसे अटैच करना है अपनी पोशाक के साथ। तो मैं आपको बताऊंगी इसको किस तरह से अटैच करेंगे ताकि इसकी फ़िटिंग बहुत अच्छी आए। मैं यहाँ पर आपको Heavy बॉन्ड से ही अटैच करना बता देती हूँ क्योंकि जब भी मैं देखिए ये हमारी अटैच हो गई है। Heavy बॉन्ड से मैंने इसे अटैच किया, आप सिलाई से भी कर सकते हैं। देखिए बहुत प्यारी पोशाक बनी है। I hope आपको भी अच्छी लगी होगी। इजी थी बनाने में, बिल्कुल Heavy है और janamashtmi के लिए perfect. Thanks for watching and happy Janmashtami.